ठीक बच्चों, क्वेश्चन नंबर 18, ये एग्जाम्पल नंबर 18 में आ जाओ। एग्जाम्पल नंबर 18 में क्या बोल रहा है कि show that the family of curve, show that the family of curves for which the slope of the tangent at any point x y, मतलब देखो slope of the tangent at any point x y क्या होता है, d y by d x. बोला है कि फैमिली ऑफ कर्व्स का हमें ये प्रूफ करना है कि फैमिली ऑफ कर्व्स जिसके किसी भी पॉइंट एक्स वाई पॉइंट पर जो स्लोप होगा वो किसके इक्वल है, दिस, और वो फैमिली ऑफ कर्व किसके इक्वल है, दिस। मेरी बात आ रही है समझ में? हमें क्या प्रूफ करना है कि हमारे पास एक फैमिली ऑफ कर्व है जिसके किसी पॉइंट पर टेंजेंट का स्लोप है वो इसके इक्वल है और वो फैमिली ऑफ कर्व ये है। ठीक है, इसका क्या मतलब दे रखा है, slope of, uh, tangent at any point किसके इक्वल होता है, d y by d x के इक्वल होता है। तो यहाँ पे d y by d x किसके इक्वल मिल गया हमें, d y by d x मिल गया हमें x square plus y square upon two x y. ये हमारा क्या दे रखा है, ये हमारा एक होमोजीनियस Differential Equation दे रखा है। ये क्या हमारा होमोजीनियस Differential Equation. ठीक है, अब हमें प्रूफ करना है कि इस होमोजीनियस Differential Equation का जो सॉल्यूशन है वो ये है, ये प्रूफ करना है। और ये क्या हमारा एक, अ, जनरल सॉल्यूशन है, क्यों, because C इन्वॉल्व है, ये सी है ना इन्वॉल्व, सी हमारा क्या है, ये यहाँ पे सी हमारा एक, अ, पैरामीटर है, तो इसका मतलब ये जनरल सॉल्यूशन है। मतलब क्या है कि इस Differential Equation का हमें ये जनरल सॉल्यूशन प्रूफ करना है, तो बहुत ईजी है। फिर वही चीज, ये हमारा सबसे पहले ये, अ, होमोजीनियस Differential Equation है। ठीक है, इसको सॉल्व करते हैं। कैसे ये होमोजीनियस Differential Equation है देख लो। अभी d y by d x है ना, इससे तुम क्या करो कि एक्स स्क्वायर कॉमन ले लो न्यूमरेटर से, तो यहाँ पे क्या बनेगा, one plus y square upon x square ऐसे बन गया अपॉन टू एक्स वाई। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, एक एक्स तो कैंसिल हो जाएगा, तो आएगा x one plus y square upon x square upon two y. अब ये जो एक्स है ना इस वाई के नीचे आ जाएगा, तो क्या हो जाएगा one plus y square upon x square upon two y by x. देख लो ये फंक्शन किस फॉर्म का आ गया, ये फंक्शन फॉर्म का आ गया ना वाई अपॉन एक्स के फॉर्म का। और मैंने वाई अपॉन एक्स के फॉर्म में भी रख सकता हूँ इस फंक्शन को, और एक्स अपॉन वाई के भी फॉर्म में रख सकता हूँ, बट किसके फॉर्म में रखना है मुझे, वाई अपॉन एक्स के फॉर्म में। अब तुम्हें देखना होगा कि वाई अपॉन एक्स के फॉर्म में रखने के लिए एक्स स्क्वायर कॉमन निकालना है या वाई स्क्वायर कॉमन निकालना है। अगर तुम इससे एक्स स्क्वायर कॉमन निकालोगे ना, एक्स स्क्वायर कॉमन निकालोगे तो वाई अपॉन एक्स के फॉर्म का आ जाएगा, इस फॉर्म का फंक्शन आ जाएगा। और वाई स्क्वायर अगर न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर से कॉमन निकाल लोगे तो फिर क्या हो जाएगा, f of x upon y के फॉर्म का आ जाएगा।
आ रही मेरी बात समझ में? बट हमारे पास क्या है, d y by d x, तो d y by d x के लिए हम किस फॉर्म में रखते हैं, वाई अपॉन एक्स के फॉर्म का रखते हैं। तो ये तो होमोजीनियस Differential Equation तो ऑलरेडी था। अब हमारे पास क्या मिल रहा है, ये मिल रहा है ना d y by d x, क्या मिल गया हमें, one plus y square upon x square upon two y upon x, ऐसा मिल गया। इसके बाद हम लोग क्या करते हैं, पुट वाई अपॉन एक्स को क्या मानते हैं, वी। तो यहाँ से हमें क्या मिलता है, y is equal to v x मिलता है। अब इसको हम डिफ्रेंशिएट कर देंगे x के रेस्पेक्ट में, तो डिफ्रेंशिएट करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, d y by d x is equals to d v by d x, x को छोड़ दिया प्लस we को छोड़ दिया और x का डेरिवेटिव वन। और ये जो d y by d x का वैल्यू है इसको हम कहाँ पुट करेंगे, यहाँ पुट करेंगे। और y अपॉन एक्स की जगह क्या पुट करेंगे, v। तो d y by d x क्या हो जाएगा यहाँ पे, d v by d x into x plus v is equals to one plus y square upon x square क्या होगा, v square upon two v. अब इस v को ले जाएंगे राइट हैंड साइड पे, तो हमें क्या मिल जाएगा, x into d v by d x. ये क्या हो जाएगा, one plus v square upon two v minus v, तो क्या हो जाएगा, one plus v square minus two v square upon two v, क्या हो जाएगा, one minus v square upon two v. तो यहाँ से हमें क्या मिल गया, यहाँ से हमें मिल गया x into d v by d x, ये किसके इक्वल मिला, one minus v square upon two v के इक्वल मिला। तो इसको देखो, ये जो v वाला टर्म है ना, इसको लेफ्ट हैंड साइड में ले जाओ और x और dx को राइट हैंड साइड में ले जाओ, तो हमें क्या मिल जाएगा, two v upon one minus v square is equal, ये d v is equals to one upon x d x. अब ये जो देख रहा है ना, ये जो इक्वेशन दिख रहा है, ये बिल्कुल वेरिएबल सेपरेबल फॉर्म में। अब क्या करो, दोनों साइड इंटीग्रेट कर दो, दोनों साइड इसको इंटीग्रेट कर दो, तो क्या मिलेगा हमें, two v upon one minus v square d v is equals to क्या मिलेगा, one upon x into d x. अब इंटीग्रेट करना आना चाहिए तुम्हें। हम क्या करेंगे कि डिनोमिनेटर में क्या है, वन माइनस वी स्क्वायर, इसका डेरिवेटिव क्या होगा, इसका डेरिवेटिव होगा माइनस टू वी, तो हमें माइनस टू वी चाहिए ऊपर, बट यहाँ पे तो टू वी है, तो कोई बात नहीं, एक माइनस से बाहर मल्टीप्लाई किया, एक माइनस अंदर कर दिया, तो क्या हो गया, minus two v upon one minus v square d v is equals to, इसका इंटीग्रल क्या होगा, log mod x, log mod x plus c.
अब देखो माइनस डिनोमिनेटर का डेरिवेटिव न्यूमरेटर में, ठीक है ना, तो क्या लिखेंगे, log mod one minus v square is equals to log mod x plus c. अब ये तो कई बार बता दिया, integral of f dash x upon f x d x, ये किसके इक्वल होता है, ये इक्वल होता है log of mod of f x plus c. ये मेरी sorry mod x mod x plus c इसके इक्वल होता है, तो कई बार बता दिया, ठीक है। Minus log one minus v का वैल्यू क्या है, वाई अपॉन एक्स, तो क्या हो जाएगा y square upon x square is equals to log mod of x plus c, तो क्या मिल जाएगा माइनस लॉग, ये क्या हो जाएगा x square minus y square upon x square is equals to log mod x plus c, ठीक है। यहाँ पे क्या आ रहा है हमारे पास, minus log minus log mod x square minus y square upon x square minus y square upon x square log mod x plus c, log mod x plus c, ऐसे हो गया। हमें क्या प्रूफ करना है, हमें ये प्रूफ करना है ना, हमें ये प्रूफ करना है x square minus y square is equals to c x. तो कैसे करेंगे प्रूफ, ये देखो, हमें इसको तुम ऐसे देखो, सबसे पहले तुम क्या करो कि इसको राइट हैंड साइड में ले जाओ, या काम करो माइनस से मल्टीप्लाई कर दो, तो माइनस से मल्टीप्लाई करोगे तो हमें क्या मिलेगा, log mod x square minus y square upon x square is equals to minus log mod x, minus c मिलेगा, तो माइनस सी को फिर मैं प्लस सी लिख सकता हूँ, माइनस सी भी तो कांस्टेंट है, तो प्लस सी लिख दिया। अब यहाँ से क्या करेंगे, इसको लेफ्ट हैंड साइड पे ले जाएंगे, तो क्या हो जाएगा log mod x square minus y square upon x square plus log mod x is equals to c. तो यहाँ से हमें क्या मिल गया, अब ये तो प्लस में है ना लॉग का आर्गुमेंट, प्लस में तो क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा log mod x square minus y square upon x square into x mod is equals to c. तो यहाँ से हमें क्या मिला, log mod x square minus y square upon x is equals to c. अब अगर हमने लॉग हटाया तो क्या होगा, mod of x square minus y square upon x is equals to e to the power c. ठीक है, अब ये क्या हो जाएगा, मॉड भी हटाएँगे तो क्या होगा, x square minus y square upon x is equals to plus minus e to the power c. अब फिर plus minus e to the power c ये भी तो एक कांस्टेंट ही है ना, तो इसको फिर सी बोल दो तो कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ से हमें क्या मिल गया, यहाँ से सॉरी यहाँ से हमें क्या मिला, यहाँ से हमें मिला x square minus y square upon x, ये क्या मिल गया सी के इक्वल, तो हो गया x square minus y square is equals to c x. यही तो हमें प्रूफ करना था ना, यही हमें प्रूफ करना था। देख लो x square minus y square is equals to c x, x square minus y square is equals to c x, ये प्रूफ करना था, देखो प्रूफ कर दिया हमने। ठीक है बच्चों, ये हो गया हमारा क्या, ये हो गया हमारा क्वेश्चन, कौन सा एग्जाम्पल हो गया, एग्जाम्पल नंबर एक मिनट सॉरी, ये हो गया एग्जाम्पल नंबर 18। इसके बाद का जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है वो क्या है वो देखते हैं, लीनियर Differential Equation। दो टाइप के Differential Equation हमने देख लिया, एक तो होमोजीनियस Differential Equation देख लिया, अब आ जाते हैं हम लोग लीनियर Differential Equation पे। ठीक है, ये भी काफी इंपॉर्टेंट, काफी इंपॉर्टेंट नहीं सबसे इंपॉर्टेंट यही टॉपिक है। ये जो लीनियर Differential Equation है ना सबसे इंपॉर्टेंट है, बोर्ड के पॉइंट ऑफ व्यू के, बोर्ड के पॉइंट ऑफ व्यू से भी और IIT JEE mains और एडवांस के पॉइंट ऑफ व्यू से सबसे इंपॉर्टेंट यही है। बच्चों देखो लीनियर Differential Equation में क्या है, इसको थोड़ा ना ध्यान से देखो। जैसा भी मैंने बोला कि सबसे इंपॉर्टेंट जो पूरे Differential Equation में जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो है लीनियर Differential Equation। ठीक है, इसमें क्या बोला है, a differential equation of the form, एक Differential Equation जिसका ये फॉर्म हो, इस फॉर्म को बिल्कुल याद कर लो, d y by d x is equal plus p y is equal to q, where p and q, क्या बोल रहा है, where p and q are constant और फंक्शन ऑफ एक्स ओनली। याद रखना है पी और क्यू क्या होना चाहिए, या तो कांस्टेंट होना चाहिए या एक्स में फंक्शन होना चाहिए, वाई में फंक्शन नहीं होना चाहिए। D y by d x plus p y is equals to q लिखेंगे ना, तो पी और क्यू क्या होना चाहिए, या तो कांस्टेंट होना चाहिए, ये पी और ये क्यू या तो कांस्टेंट होना चाहिए या तो एक्स में फंक्शन होना चाहिए। ये बात आ गई समझ में। तो इसको हम क्या बोलेंगे, इस x only, ठीक है। इसको हम क्या बोलेंगे, इज नोन एज, इसे हम बोलेंगे is known as the first order linear differential equation. इसे हम क्या बोलेंगे, first order linear differential equation, ठीक है। Some example of the first order linear differential equation, कुछ एग्जाम्पल दे रखा है first order linear differential equation का, जैसे ये दे रखा है, ये हमारा एक लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन है। क्यों है लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन? देखो इसमें क्या है, P का काम यहाँ पे क्या कर रहा है, यहाँ पे P का काम कर रहा है वन, एंड Q का काम क्या कर रहा है, Q का काम कर रहा है sin x। तो ये क्या बोल रहा है, y का जो कॉफिशिएंट होगा ना, पहली बात सुनो, dy by D x के साथ कोई भी x में फंक्शन नहीं लिखा होना चाहिए। हाँ, dy by D x के साथ टू लिखा हो सकता है, कांस्टेंट लिखा हो सकता है, वो चलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पे dy by D x के साथ अगर मान लो टू लिखा हो, ऐसे लिखा हो two into d y by d x plus y is equals to sine x, तो ये चलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बिकॉज अगर हमने टू से डिवाइड कर दिया ना तो हमें क्या मिल जाएगा, d y by d x plus one upon two y is equals to one upon two sine x, तो ये चलेगा, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट यहाँ पे क्या है, यहाँ पे हमें क्या ध्यान रखना है कि यहाँ पे dy by d x, dy by d x के साथ यहाँ पे कोई x में फंक्शन या y में फंक्शन नहीं होना चाहिए। dy by d x का कॉफिशिएंट हमेशा वन होना चाहिए। ये एक लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन है। क्यों है भाई लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन? बिकॉज इस फॉर्म का है, ठीक है ना। यहाँ पे p का काम क्या कर रहा है वन, और q का काम क्या कर रहा है साइन एक्स कर रहा है। Y का कॉफिशिएंट क्या है p, और यहाँ y का कॉफिशिएंट क्या है वन, तो p का वैल्यू हो गया वन। यहाँ पे q का काम क्या कर रहा है साइन एक्स कर रहा है, और ये क्या बोल रहा है कि p और q या तो कांस्टेंट होगा चलेगा, या x में फंक्शन होना चाहिए, y में फंक्शन होगा तो नहीं चलेगा, और dy by D x का कॉफिशिएंट क्या होना चाहिए वन होना चाहिए। अब अगर मैं बोलूं कि क्या ये लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन है क्या, तो बिल्कुल ये क्या लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन है क्या, तो बिल्कुल है लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन। ये भी हमारा एक लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन है, इसमें कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। क्यों है लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन? क्योंकि dy by D x का सबसे पहले कॉफिशिएंट क्या हमारा वन है। उसके बाद क्या है कि यहाँ पे p का काम क्या कर रहा है, p क्या होता है y का कॉफिशिएंट जो कि वन अपॉन एक्स है, एंड q का काम क्या कर रहा है इक्वल के बाद जो लिखा है e to the power x। तो ये हमारा p क्या है x में फंक्शन है ना, और q क्या हमारा ये भी x में फंक्शन है, तो चलेगा। यही तो बोल रहा है कि p और q क्या हो, या तो x में फंक्शन हो या तो कांस्टेंट हो। यहाँ पे क्या है p हमारा x में फंक्शन है, q जो है हमारा वो भी x में फंक्शन है, तो चलेगा। यहाँ पे p कांस्टेंट था तो कांस्टेंट भी चलेगा, x में फंक्शन चलेगा, बट y में फंक्शन नहीं चलेगा। क्या ये हमारा लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन है क्या? तो बिल्कुल है, ये भी हमारा लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये भी हमारा क्या है लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन है। कैसे वो देख लो, इसको तुम क्या लिख सकते हो, dy by d x plus one upon x log x.
into y is equals to one upon x. तो अब y का कोफिशिएंट क्या है, one upon x log x. तो ये क्या हमारा x में फंक्शन है ना, ये काम करेगा p का और ये क्या काम करेगा q का। तो x में कांस्टेंट, ये x में फंक्शन है और हमारा q क्या है, एक q भी हमारा x में फंक्शन है तो चलेगा। P और q क्या होना चाहिए, या तो x में फंक्शन होना चाहिए या तो कांस्टेंट होना चाहिए। तो ये भी हमारा लीनियर Differential Equation है, ये भी हमारा लीनियर Differential Equation है, ये भी हमारा लीनियर Differential Equation है, ठीक है। Another form of first order first, first order linear Differential Equation. दूसरा फॉर्म क्या होता है, ये हमारा क्या है, first order linear Differential Equation। ये क्या हमारा first order linear Differential Equation। दूसरा जो फॉर्म होता है first order linear Differential Equation का वो ये होता है। इसको बिल्कुल रट जाना है इस दो फॉर्म को, ठीक है, इस दो फॉर्म को बिल्कुल रट जाना है। बात आ रही है समझ में। इसमें क्या है कि d x upon d y, यहाँ पे क्या हमारे पास d x upon d y plus p one x is equals to q one. देखो यहाँ पे जब d y by d x था ना, जब यहाँ पे d y by d x था तो वाई था, यहाँ पे d x upon d y है तो ये एक्स है, इसको समझो। और जैसे ये देखो यहाँ पे d y by d x था तो यहाँ पे वाई था, और यहाँ पे d x upon d y होगा तो यहाँ पे एक्स होगा, जस्ट एक दूसरे का उल्टा है। यहाँ पे पी और क्यू को हमने क्या बोला, या तो कांस्टेंट होगा, यहाँ पे क्या बोला हमने पी और क्यू को, या तो कांस्टेंट होगा या एक्स में फंक्शन होगा। इसमें क्या बोलेंगे, यहाँ पे P1 और Q1 क्या होगा, या तो कांस्टेंट होगा या तो वाई में फंक्शन होगा। समझ में आ रही बात, जस्ट एक दूसरे का उल्टा है। और dy by D x का जो कॉफिशिएंट होना चाहिए वो हमेशा वन होना चाहिए, इस बात को ध्यान में रखेंगे। ये फॉर्म वेरी इंपॉर्टेंट याद रखना है, और ये फॉर्म भी वेरी इंपॉर्टेंट है याद रखना हमें। फॉर्म नहीं याद रखोगे। और ये बता दिया लीनियर Differential Equation बोर्ड के पॉइंट ऑफ व्यू से as well as JEE Mains JEE Advance के पॉइंट ऑफ व्यू से सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है। तो यहाँ तक तो अभी तक कोई प्रॉब्लम नहीं होगी आई थिंक। तो ये बात आ गई समझ में। यही बोल रहा है where P one and Q one are constant और फंक्शन ऑफ वाई ओनली। अब इसको तुम ऐसे भी याद रख सकते हो, जब वाई होगा ना तो एक्स, यहाँ पे जब वाई लिखा होगा तो पी और क्यू या तो एक्स में फंक्शन होगा या तो कांस्टेंट होगा, और जब यहाँ पे एक्स लिखा होगा तो P1 and Q1 या तो वाई में फंक्शन होना चाहिए या तो कांस्टेंट होना चाहिए, ठीक है। अब जैसे मैं बोलूं कि क्या ये लीनियर Differential Equation है क्या, तो बिल्कुल है। ये क्या लीनियर Differential Equation है, तो बिल्कुल है ये लीनियर Differential Equation, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। कैसे, वो देख लो, dx upon dy है, ये d x upon d y है ना, और इसमें p1 का काम क्या कर रहा है, p1 का काम वन कर रहा है। p1 क्या है, x का कॉफिशिएंट, तो यहाँ पे x का कॉफिशिएंट क्या है, वन है। एंड q1 का काम क्या कर रहा है, q1 का काम कर रहा है कॉस वाई, ठीक है। अब मैं तुम्हें बोलूं कि क्या ये लीनियर Differential Equation है क्या, तो ये भी बिल्कुल है लीनियर Differential Equation, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। कैसे, वो देख लो। इसको तुम क्या लिख सकते हो, d x upon d y plus minus two upon y into x is equals to y square e to the power minus y. तो ये काम किसका कर रहा है, पी वन का काम कर रहा है, और ये पूरा काम किसका कर रहा है, क्यू वन का कर रहा है। तो देख लो एक्स का जो कॉफिशिएंट है वो क्या है, या तो वाई में फंक्शन है, वाई में है ना, ये वाई में फंक्शन है, ये वाई में फंक्शन है, तो ये भी हमारा लीनियर Differential Equation है, ठीक है। देखो टू सॉल्व द, अब बात को बिल्कुल ध्यान से सुनो, to solve the first order linear Differential Equation of this type, इस टाइप के लीनियर Differential Equation को हम कैसे सॉल्व करेंगे, बात को बिल्कुल कान खोल के सुनो जो समझाया जा रहा है। इस टाइप के लीनियर Differential Equation को हम सॉल्व कैसे करेंगे वो बताया जा रहा है। पहले किस टाइप का बताया जा रहा है, इस टाइप का। इस टाइप का सीख लेंगे तो इस टाइप का जो लीनियर Differential Equation होगा उसको कैसे सॉल्व करेंगे वो भी सीख जाएँगे। इसको देखो कि हम सॉल्व कैसे करेंगे, इस लीनियर Differential Equation को हम कैसे सॉल्व करेंगे ये देखते हैं। सबसे पहले हमें क्या करना है, multiply both side by the equation by a function of x से जी एक्स। हमने क्या किया, इसके लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड पे एक हमने फंक्शन जी एक्स मल्टीप्लाई किया। अभी मेरी बस सिर्फ बात को ना सुनते चलो, आगे सब क्लियर हो जाएगा। क्यों जी एक्स मल्टीप्लाई किया सब कुछ क्लियर हो जाएगा, सुनते चलो बात को। इसमें हमने क्या किया, दोनों साइड एक एक्स में फंक्शन मल्टीप्लाई किया। क्या मल्टीप्लाई किया, जी एक्स। तो लेफ्ट हैंड साइड में क्या हो जाएगा, g x into d y by d x plus p, ये हो गया, और जी एक्स मल्टीप्लाई किया तो यहाँ g x into y is equals to q into g x, ऐसा हो गया, ठीक है। उसके बाद देखो चूज जी एक्स, ये हमें g x function in such a way that right hand side become a derivative of y into g x. हमने ये जो जी एक्स फंक्शन मल्टीप्लाई किया है ना, ये जी एक्स फंक्शन, ये जी एक्स फंक्शन हमें एक ऐसा फंक्शन लेना है कि जो ये राइट हैंड साइड है, क्या बोल रहा है, right hand side become a derivative of y into g x. मतलब ये जो राइट हैंड साइड है ना, ये, ये जो राइट हैंड साइड आ रहा है, ये किसका डेरिवेटिव बन जाए, ये राइट हैंड साइड बन जाए y इंटू जी एक्स का डेरिवेटिव बन जाए। इसका क्या मतलब है वो अभी बताया जाएगा तुम्हें। अरे सॉरी।